मौसम खराब होने के साथ ही प्रदूशन बढ़ता जा रहा है जिसे देखते हुए ग्रैप 3 लागो कर दिया गया समय समय पर जरूरत पढ़ने पर ग्रैप 3 लगाया जाता है और फिर उसे हटा दिया जाता है फिलहाल BS3 पेट्रोल और BS4 डिजल वाले वाहनों पर रोक लगा दी गई है जिसके बाद से गुरुग्राम ट्रैफिक पुलिस की ओर से चालान काते जा रही है वाहन रणिंग कंडिशन में नजर आते ही चालान काते जा रही है जिसके बाद से वाहन चालकों की परिशानी तो गल्त है ना विरकानों यह तो गाड़ी के रिजिशन उतना ही करो ना जितने साल चलनी है नहीं गाड़ी है कोई पुरानी नहीं सर अभी चलान तो नहीं है लेकिन मेरे पास BS4 गाड़ी है वह डीजल गी और यह लोडिंग गाड़ी है मेरे पास उस पे अभी किस्त भी अगर जो सरकार ने रूल चला है अगर मुझ गाड़ी को खड़ी कर देता हूं तो उसकी किस्त कहां से पे करूँगा अगर किस्त भी नहीं करूँगा तो फाइनेस वाले उठा लेंगे अब गाड़ी नहीं चलेगी तो सर और गौवर्मेंट का हर महीने का जो ट्रेक्स बर दूरुग्राम ने ग्रैब 3 लागू कर दिया गया था जिसके तहट विभागी आदेशु के चलते साइबर सीटी के तमाम पॉइंट्स पर चलान किये जा रहे हैं हाला कि चलान प्रक्रिया में काटे गए चलान की रस्तीद पर चलान का श्चुलक नहीं लिखा होगा आखर प्रक्रिया को अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया है मगर ऐसे में कहीं न कहीं मध्य वर्गे परिवारों के लिए मुश्किले बढ़ती जा रही है अब ऐसे में इन लोगों की समस्तियाओं का समाधान करने के लिए क्या फैसला लिया जाता है ये देखना होगा सूर्या स समाचार के लिए गुरु ग्राम से निरशंबाता के लिपोट